नमस्कार दोस्तों इस वीडियो को लाइक करें हमारी चैनल को सब्सक्राइब करें इस घंटी के आइकन को दबाएं औल सलेक्ट करें हमारी सभी वीडियो सबसे पहले देखने के लिए नमस्कार दोस्तों मेरे चानल में आपका फिर से एक बार स्वागत है और दोस्तों जैसी के आप सभी को पता होगा कि Redmi 6 और Redmi 6 दोनोई devices में MIUI 11 का आपने रोलिंग आउट होना स्टार्ट हो चुका है जैसे कि MIUI 11.01 4.0 का स्टेबल अपडेट Redmi 6 से दिवस को मिलना स्टार्ट हो चुका है और 11.01 1.0 का स्टेबल अपडेट Redmi 6 दिवस को रोलिंग आउट होना स्टार्ट हो चुका है इसे MIUI 11 अपडेट को इस्टार्ल करने के बाद तो दोस्ता इस विडियो को शुरू से लेकर लासक जरूर देखते रिये तो बीना टैम वेस्ट के आपर विडियो को स्टार्ट करता है तो चलिए दोस्ता शुरू करते है आज का वीडियो तो दोस्ता है मैंने अपने रेडमी 6 से डिवस के अंदर MIUI 11 का अपडेट है सकस्पुल इंस्टॉल करके रखा है जबकि मुझे पहले अपर फर्स्ट टेस्टिंग अपडेट मिल चुका था उसी टेम मैंने फर्स टेड़े इंस्टॉल करके रखा है टो सारे शारी चेंज लुद देखने को मिल चुक तो आपको सारे ज्यंग van एक Key Podcast साथन जो इंतरु आं जो फॉंट का स्टाइल है शुधिंग यूजर इपरा आप है आपको हैशन के रेडमी 6 में के इन रिचस ताइब तक नहीं पर फीचर देखनेको नहीं मिल अ закон चैनल पर विजिट करके सारी सारी इंफरमेशन देशाथ है किस तरह से 3D टेच एंड आप ड्रावर का जो फीचर से एनेबल कर सकते हैं शाय में कि किसी भी डियोसे के लिए और दोस्ता सेटिंग जो इसर इंटरफेस से उसमें काफी बड़ी चेंज़ेस देखने को मिल चुक और दोस्ता डेटमी 6 दोनल्द यूसेस में पहले से डार्क मोड का फिजटय था लेकर इस चुक्स बारक मोड का फिचर से काफी पसंद आथ चुक्स और आपको प्रवाइट किया गया है उसके बाद दोस्ता आपको फोन के अ की फीचर देशाद आ को कास्टिंग मतलब कि अपने फोन की डिस्प्ले है स्क्रीटिब पर कास्टिंग कर सकते हैं तो नोटिफिकिशन पहले में देशाद आपको स्क्रीन कास्टिंग भी फीचर एड़ किया गा ए रेडमी 6 में और दोसता बाकी डियोंस जैसा कुछ एक अक्टोबर का देखने को मल चुका है और साथी में दोस आपको M.I.U. 11.0 और 4.0 का latest version देखने को मल चुका है तो अभी अगर अगर फोन में M.I.U. 11 का आपडे देखने को नहीं मिले तो थोड़ी दिन वेट कीजे सभी इसको यह पर पब्लीक लेट रोलने का अट होने के बाद सबके अपर अपने रेड्मी 6 से रेड्मी 6 से में M.I.U. 11 का आपडे देखने को मिल जाएगा उसका बात करेंगे चेंजलग फीचर की एपड्रावर के चेंजलग फीचर के बारे में मेबात करेंगे तो अपने शोट्कर्स एड्ट कर सकते हैं तो अपने अपने लेइट अप़्चेंज कर सकते हैं अपको यहां को सब्सå일 के हैं उसके बाद सब्सक्वास एंदर आपको क이 के चेंजल तेकлам को मिल देखेंगे तो सबसे पहले से पहले आपको फीचर देखने को मिल चुका है स्क्रीन कास्टिंग अपने डिस्पले के फोटोस आपने स्मार्ट यूपर कास्ट कर सकते हैं मतलब कर सकते हैं इसके बाद दोसरा की दिस्प्ले का फीचर मिल चुका यूँकी आपको फ्रुंटे के यूश्य करना है उसके बाद सब्सक्रादेश 2 खेयर धारस देखने कमलतें कि देखने को यूश्य का फिंढर सोओ डbrek क्योंकि दोस्तों MIWay 11 update को install करेंग बात जो dark mode का फीचर से मुझे बहुत ही पसंद आ चुका है क्योंकि दोस्तों इस बार आप डार्क देक ही बारेम को स्थोपि दोस्तों धार आर्क फीचर मिल चुका है क्योंकि ठर्ड पार्ट ऐस्ती है जहां ड़ी अलिख किया गया है उसके बदर उसके बात करेंगे इस पार में को इसकर वाईबरेचन चेंजर आपको काफी बड़ा देखनेको मल चुका है साथ में दोस्ता नीची की वॉलींग बटन्स देसे देजिए के नोटिफिकेशन का वालम से कॉलिंग का वालम से इसके बाद आपको चेंजेस देखने को मल चुका है और इसके पहले जो कुछ बटन्स तक को सिंगल मतलकी वन लाइन के पर सिंगल बटन्स थे लेकि दोस्ता नेचेंजन लाइन को चुका है और दोस्तों नोटिफिकेशन में अगर हम क्लिक करेंगे तो नोटिफिकेशन आपको और वी तीन-तीन फीचर देखने को मिल चुका है जैसे कि अगर आपको यह अपर lock screen में notification चाहिए तो lock screen में notification को receive कर सकते है और जो भी अपने application को चाहिए उसके अपर application को select कर सकते है Second option देशाद आपको मिल चुका है Floating notification मतलब कि अगर आपको किसी भी particular application का जो आपको notification Status bar की उपर मतलब कि notification पहले की उपर आपको चाहिए तो उसके आपर enable कर सकते है And third option देशाद है notification badges मतलब कि आपको किसी भी particular application का सिर्फ आप सिर्फ आइकों चाहिए मतलब कि सिर्फ आप सिर्फ आइकों से आप यह पर पता चलेगा इस application का notification receive हो चुका है इसके बाद दोस्ता नेक्टे changes देशाद आपको मिल चुका है notification share तो इस notification share में आपको जिस प्रकार से notification चाहिए आपर set कर सकते है अगर आपको custom adjustable चाहिए तो आपर MIUI के सिर्फ कर सकते है And अगर आपको stock ender जैसा setting चाहिए मतलब कि custom adjustable नहीं चाहिए तो पासानी से आपको stock ender जैसा notification share कर सकते है तो दोस्ता इस notification share में आपको बस notification के जो style आपको changes कर सकते है उसके बाद दोस्ता नेक्टे change log feature देशाद है जो कि आपको मिल चुका है home screen के अंदर दोस्ता कापी सारी logo को लगा था कि home screen के अंदर आपको app drawer का feature मिल जाएगा लेकिन अभी तक app drawer का feature से first update के बाद आपको देखने को नहीं मिला है लेकिन दोस्ता नीचे देशाद आपको एक छोटा सा feature आड़ हो चुका है जो कि blur app preview का feature आड़ हो चुका है और दोस्ता इस feature के ज़र आप किसी भी particular application को blur कर सकते है recent tab में और किसी भी preview में देशाद है उसको blur कर सकते है तो जो भी select ए application को blur करना है तो आपको यह पर select कर लिजे and select करेंग बाद दोस्तो example की दोर पर ही देशाद है मैंने यह पर chrome browser को open कर दे और इस तरह से recent tab में यह पिर preview में देशाद इस प्रकर से जो tab यह पर blur हो जाता है तो दोस्ता किसी भी प्रकर से ID, password अगर आपसे गलती से यह पर by mistake save हो चुका है तो blur आप मतलब की preview में सारी-सारी tabs यह पर blur हो सकते है तो काफे हैच आपको feature आड़ हो चुका है, home screen में blur आप preview उसके बदोस्ता बात करेंगे, next changelow features जो किया आड़ हो चुका है, wallpaper और themes में तो इस बार वो काफे बड़े live wallpapers and 3D wallpapers आड़ हो चुका है तो किस तरह से आपको video wallpapers, मतलब की 3D wallpaper enable करना है आपको video के last में बताऊंगा, तो काफे आपको interesting wallpapers आपर add कर सकते है उसके बदोस्ता हम बात करेंगे सबसे most important topic जो किया रहे battery and performance काफी सरी लोगों को लगा था कि ultra power savvy mode का feature देखने को मल जागा आपको बात करेंगे तो जाद आपको बैटरी ड्रेनिक के इस देखने को मिल जाएगा उसके बाद दोस्ता नेक्ट चेंज लोग फीचर के बार में बात करेंगे आपको मिल चुका है आपको बात करेंगे नेक्ट चेंज लोग फीचर के बार में कुछ लोगों को फर्स टायम आपको Google का डिजिटेल वेलिविंग के फीचर से देखने को मिल चुका है तो Google का जो डिजिटेल वेलिवींग के फीचर से जिसके मज़र से आपको पता चलता कि आप अपने फोन के साथ कितना टाइम सपेंड करते हो मतलब कि कितना application कितने टाइब तक यूज किया है कौन सा application के साथ आपने कितना time या फिर spend किया है बात करें दोस्तों next चेंजल लग फीचर्स जो कि आपको add हो चुका है special features and special feature में देशेट आपको और भी तीन-तीन category जैसे कि gain टर्व को feature जैसे कि मैंने बता था कि gain टर्व में काफी सर्य आपको optimization मतलब की improvization देखने को मिल चुका है उसके बाद दोस्तों next चेंजल लग देशेते हैं जो कि आपको मिल चुका है quick reply दोस्तों quick reply के जरी जूब अपने messenger या फिर पारे में बहुत आपको अच्छी देखने को मिल चुका इस बाद रेड्मी 6 डिवाइस में और दोस्तों camera में आपको किसी भी प्रकर से ज्यादा feature देखने को नहीं मिला है इसके बाद दोस्तों gallery में आपको ज्यादा कुछ changes देखने को नहीं मिला है तो gallery के जो features प्रिंटिंग और आपको next update का इंतजार करना पड़ेगा उसके बाद दोस्तों next feature देखने को अंदर देखने को मिल चुका है calculator तो calculator में देखने को इस्टॉल करें में आपको floating windows मतलब की प्रिंट के इस अबने इस अबने इस अबर प्रिंट करने का बाद वीडियो वालपेफर का फीचर इसमें इनेवल हो चुका है तो दोस्त अगर अगर आपके गैलेर में किसी भी प्रकार का वीडियो या फिर एनिमेशन वाले वीडियो है तो उस वीडियो के आपर वालपेपर एज़ सेट कर सकते हैं आपको 3.0 पर क्लिक करने बाद आपको सेट एज़ वालपेपर का ओप्शन देखने को मल जागा तो आ आपको चेंज़ लोग फीचर देखने को मिल चुका है रेड्मी 6 से एन रेड्मी 6 दोनों डिवसेस में एमा वे एलवें का फर्स्ट अब्लेट इस्टॉल करने के बाद और दोस्तों सेकंड थर्ड बैच मतलब कि और भी कुछ डिवसेस में बहुत ही जल्दी अब्लेट द